टीवी पर इन दिनों काफ़ी नए शोज़ आ रहे हैं और अब पुराने शोज़ Off Air जा रहे हैं। तो वहीं आने वाले तीस दिनों में टोटल एट शोज़ Off Air होने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं कि आखिर कौन कौन से शो Off Air होंगे। Off Air होने वाला पहला शो है Swaran Ghar. यह शो 25 नवंबर को Off Air हो रहा है। कलर्स के इस शो में संगीता घोष ने मुख्य भूमिकाएं निभाई और शो को ऑडियंस द्वारा काफ़ी पसंद किया गया, लेकिन अब शो ऑडियंस को अलविदा कह रहा है। इस शो को रिप्लेस करेगा कलर्स पर आने वाला नया शो धर्मपत्नी। तो वहीं दूसरा Off Air होने वाला शो है सोनी टीवी का यशोमती मैया के नंदलाला और इस पौराणिक शो का भी लास्ट एपिसोड 25 नवंबर को ही टेलीकास्ट होगा। यह शो भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आया है, जिसमें कि नेहा सरगम, त्रिशा सरदा ने मुख्य भूमिकाएं निभाई। तो वहीं अब शो ऑडियंस को अलविदा कह रहा है और इस शो को रिप्लेस करेगा आने वाला नया शो कथा अनकही। तीसरा Off Air होने वाला शो है Apnapan बदलते रिश्तों का बंधन। यह शो भी सोनी टीवी का ही है। हालांकि शो की फिलहाल लास्ट एपिसोड की डेट नहीं आई है, लेकिन यह शो नवंबर के एंड तक Off Air हो जाएगा। यह शो टीआरपी में बिल्कुल भी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रहा, जिसकी वजह से मेकर्स ने शो को बंद करने का फैसला किया है। तो वहीं चौथा Off Air होने वाला शो है सब टीवी का Dharm Yoddha Garud. इस शो का लास्ट एपिसोड टेन दिसंबर को टेलीकास्ट होगा। यह पौराणिक शो भी ऑडियंस को काफ़ी पसंद आया है, लेकिन अब शो Off Air होने जा रहा है और इस शो को रिप्लेस करेगा नया शो दिल दियां गल्लां। तो वहीं पांचवा Off Air होने वाला शो है Channa Mereya. यह शो स्टार भारत का शो है जो कि अर्ली टाइम स्लॉट पर टेलीकास्ट होता है, जिसकी वजह से शो टीआरपी में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया और करण वाही नियति फटनानी स्टार यह शो भी अब Off Air जा रहा है। शो के लास्ट एपिसोड की डेट फिलहाल रिवील नहीं हुई है, लेकिन शो नवंबर के मंथ में ही Off Air हो जाएगा। छठा Off Air होने वाला शो है Harphoul Mohini. यह शो कलर्स टीवी का है, जिसमें कि जेबी सिंह और शगुन शर्मा ने मुख्य भूमिकाएं निभाई, लेकिन अब शो ऑडियंस को अलविदा कह रहा है। हालांकि इस शो की भी लास्ट एपिसोड डेट फिलहाल तय नहीं हुई, लेकिन शो दिसंबर के शुरुआत में Off Air हो सकता है। सातवां Off Air होने वाला शो है जी टीवी का Sanjog. यह शो महज तीन महीने पहले ही शुरू हुआ था और शो अब Off Air होने जा रहा है। इसका लास्ट एपिसोड 25 नवंबर को टेलीकास्ट होगा और इस शो को रिप्लेस करने वाला है नया शो रब से है दुआ, जिसमें कि करणवीर शर्मा, अदिति शर्मा जैसे स्टार्स दिखाई देंगे। आठवां Off Air होने वाला शो है स्टार भारत का Bahot Pyar Karte hain. इस शो का लास्ट एपिसोड टेन दिसंबर को टेलीकास्ट होने वाला है। सायली सालुंखे, करणवीर ग्रोवर और कियारा सद स्टार इस शो को रिप्लेस करेगा नया शो धीरे धीरे से। तो ये हैं वो आठ शोज़ जो कि अब जल्द ही Off Air हो जाएंगे। आप इनमें से किस शो को सबसे ज़्यादा मिस करने वाले हैं, हमें बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।